नमस्कार फ्रेंड्स, Planet Hub चैनल में आप सभी का फिर से हार्दिक स्वागत है। और इस बार सब्जेक्ट रहेगा Vrisabh Rashi Faladesh 15 9 से लेकर 15 10 2022 के लिए करीबन 30 डेज की बात होगी, 30 दिन। और वृषभ राशि वालों के लिए कैसा रहेगा 30 डेज का सफर 2022 के अंदर। तो यहाँ 15 9 से 15 10 में मून साइन चंद्र कुंडली से बात करेंगे, पॉइंट टू पॉइंट बात होगी। तो यहाँ आपकी जो राशि है उसमें खुद मंगल महाराज विराजमान हुआ है। यहाँ राशि के अंदर जब भी मंगल चंद्र के साथ युति बनाता है तो वो एक राजयोग माना जाता है। चंद्र मंगल और मंगल यहाँ वृषभ राशि में बैठे हुए हैं और वो भी चंद्र के साथ। यहाँ चंद्र ऊंच के हैं। आपकी जो जिनका भी वृषभ राशि का चंद्र है उनका चंद्र ऊंच का माना गया है। कर्क राशि में चंद्र नीच का मतलब कर्क राशि में स्वग्रही होता है और वृषभ राशि में ऊंच का होता है। जैसे सूर्य सिंह राशि में स्वग्रही होता है, स्वामित्व उसकी खुद की स्वामित्व का, और मेष राशि में ऊंच का होता है, वैसे यहाँ चंद्र कर्क राशि में स्वग्रही खुद की स्वामित्व का और वृषभ राशि में ऊंच का माना गया है। तो यहाँ लग्नेश जो आपका शुक्र बनता है वो सिंह राशि में बैठेगा करीबन 24 नौ तक, और सिंह राशि के बाद वो यहाँ भ्रमण करेगा इधर कन्या राशि में। ऑलरेडी वहाँ बुध भी चल रहे हैं और सूर्य भी चलने वाले हैं। तो तीन प्लैनेट्स का आपके पंचम हाउस के अंदर भ्रमण रहेगा। ये एक बहुत अच्छा प्लस पॉइंट है। यहाँ तीन ग्रह 24 नौ के बाद शुक्र भी आ जाएगा। बुध तो ऑलरेडी चल ही रहा है, लेकिन बुध यहाँ वक्री भी होने वाले हैं। बुध वक्री होंगे कब होंगे? 10 सितंबर को। 10 सितंबर को जब बुध वक्री होंगे तो वहां आपको थोड़ी तकेदारी रखनी पड़ेगी। वक्री ग्रह हमेशा शुभ ग्रह जब वक्री होता है तो वो खराब फल देता है, ये एक ध्यान रखना आप। इसलिए यहाँ बुध शुभ ग्रह में आते हैं तो वो जरा वक्री हो रही है, वक्री हो रहे तो आप अपनी वाणी पे संयम रखना, बोलने में ध्यान रखना, रुपयों का ध्यान रखना, पैसों का ध्यान रखना, धन का ध्यान रखना, बैंक रिलेटेड काम के अंदर ध्यान रखना, क्योंकि वहाँ अभी आपके साथ कोई चीटिंगबाजी, कोई समस्या हो सकती है बैंक के अंदर, या रुपयों से लगती चीज़ों के अंदर, या धन से लगती चीज़ों के अंदर, कुटुंब फैमिली की चीज़ों के अंदर थोड़ा आपको वहाँ ध्यान रखना है, क्योंकि बुध वक्री होगा करीबन 10 अक्टूबर तक वो वक्री रहेगा एक महीना।
उसके बाद फिर मार्गी हो जाएँगे और वो रहेंगे करीबन 25 अक्टूबर तक। ये आपके लिए एक अच्छा पॉइंट है। जितने भी वृषभ राशि वाले टॉरस मून साइन चंद्र कुंडली वाले हैं, इनके लिए ये बुध काफ़ी फायदेमंद साबित होने वाला। लेकिन यहाँ एक महीना वो वक्री है। जब ग्रह वक्री होता है तो आपको समझदारी से काम लेना पड़ेगा, बोलने में, चलने में, पैसों में, धन में, व्यापार में। आपको किसी के ऊपर ट्रस्ट रख के आप अगर कोई पैसा धन दे रहे हो तो उसके लिए आपको थोड़ा प्रिकॉशन वहाँ लेना पड़ेगा। सोच के आपको उसकी जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी, बाहेदारी लेनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ बुध वक्री हो रहा है, लेकिन वो बैठा है शुक्र के साथ, तो उसका फल तो आपको अच्छा मिलेगा, लेकिन वहाँ थोड़ा आपको प्रिकॉशन उस टाइप से रखना है, ये आपको ध्यान रखना है। शुक्र यहाँ कन्या राशि में आएँगे और शुक्र लगने से, हालाँकि गुरु सामने बैठे हुए हैं, तो गुरु तीन ग्रहों को देखेंगे, तो ये पॉइंट बहुत अच्छा बनेगा। धन आएगा, पैसा आएगा, बेटो बेटे की शादियां नक्की होगी इस टाइम के अंदर। अभी जितने भी वृषभ राशि वाले हैं, उनके जो बच्चे हैं, आपकी बेटी या बेटा है, तो अभी आपके बेटे बेटों की शादियां पक्की हो सकती है, अच्छे रिजल्ट लग सकते हैं, अच्छे कुछ उनके जीवन में प्रसंग आ सकते हैं। आपके संतान की बातें हो रही है, बहुत लंबे टाइम से संतान आपकी कंवारी है, अनमेरिड है, तो ये टाइम पर्टिकुलर ये थर्टी डेज के अंदर अचानक से कोई रिश्ता उनका तय हो सकता है, एंगेजमेंट हो सकती है, शादी हो सकती है। अभी तक शादी नहीं हुई है तो अभी ये योग आपकी कुंडली में आया हुआ है। इसलिए शुक्र, सूर्य और बुध और सामने गुरु, सबसे बड़ा प्लेनेट्स ब्रह्मांड का गुरु, और वो तीनों ग्रहों को देखेगा, तो यहाँ आपके लिए बहुत अच्छे समाचार है, बहुत अच्छा ये टाइम है आपका। पैसा, धन, वैभव खूब आने वाला है, धन की समस्या भी दूर होने वाली है। अचानक कोई लॉटरी लग सकती है, पैसे आ सकते हैं। यहाँ आपका जो लक्की नंबर माना जाएगा ये टाइम के अंदर, वो माना जाएगा ninety three, nine three ninety three. अगर 93 आपको लंबा लगता है तो आपको nine plus three is equal to twelve, बारह यूज़ कर सकते हो या फिर तीन यूज़ कर सकते हो। 93 जहां लगाना है वहां 93 लगा सकते हैं, जहां 12 यूज़ करना है, दो डिजीट का काम है तो वहां 12 यूज़ कीजिए या फिर तीन यूज़ कीजिए। कलर आपका इस टाइम पे रहेगा येलो, येलो कलर आपको ये महीने में प्रीफर करना है। जो भी आप शुभ काम के लिए जा रहे हो, कहीं भी कोई मीटिंग के लिए जा रहे हो, कोई ऐसा आपका अर्जेंट काम है या कोई ऐसी प्रपोजल है, वहाँ आपको मीटिंग करनी है, तो आपको येलो चीज़ों का, कलर का, रंग का ज़्यादा उपयोग करना है। कपड़े में, खाने पीने में, ये सब चीज़ों में थोड़ा आपको येलो कलर को ज़्यादा प्राधान्य देना है। ऑलरेडी शुभ ग्रह बहुत बढ़िया चल रहे हैं। वायदा बाजार, शेयर सट्टा से जितने भी लोग जुड़े हुए हैं उनके लिए ये बेहतरीन टाइम है। लेकिन जो शेयर सट्टे से जुड़े उनके लिए ये एक महीना बहुत संभालना, 10 सितंबर से 10 अक्टूबर में जब बुध वक्री होगा तब आपको दिखाया गया चीज़ और होगी और निकलेगी चीज़ और, आपको एकदम से बहुत बड़ा घाटा हो सकता है। अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हो शेयर के अंदर तो आपको ये एक महीने में थोड़ा साइलेंट रहना है, बहुत शांति से काम लेना है जब तक बुध वक्री है। ग्रह अपना काम निभाता है, रोल निभाता है, इसलिए बुध जब तक वक्री है तब तक जितने भी मीडिया लाइन से जुड़े हुए लोग हैं, जो भी मीडिया से जुड़े हैं, न्यूज़ से जुड़े हुए हैं, जो इंटरनेट से जुड़े हुए, मोबाइल से जुड़े हुए लोग हैं, जो बहुत बड़े एंकर है टीवी के या कोई भी माध्यम चलाते हैं, तो उनको यहाँ खास तकेदारी काबजी रखनी है, क्योंकि बुध वक्री हो रहा है। जो भी आड़तीय, दलाल, व्यापारी, कंसल्टेंसी से जुड़े हुए लोग हैं, उनको भी यहाँ बहुत एक महीना थोड़ा सोच समझ के प्लानिंग कर, एक बार जब मार्गी हो जाएगा 10 अक्टूबर तब फिर आपको कोई समस्या नहीं है, लेकिन जब तक वक्री है तब तक समस्या बुध की है। बुध वक्री होता है तो वो बहुत खराब फल देता है, इसलिए उसको आप कम मत आंकिए बुध को। तो यहाँ मेन बात हो गई, बुध जब वक्री होगा, शुक्र यहाँ बढ़िया रहेगा, शुक्र का कोई समस्या नहीं क्योंकि वो गुरु की नज़र में, हालांकि बुध भी है लेकिन वो वक्री हो जाएगा तो इतना फायदा नहीं करेगा, उल्टा से नुकसान कर देगा। धन का, पैसों का नुकसान हो सकता है। बेटों बेटियों की शादी नक्की होते होते कोई उसमें अड़चने आ सकती है, तो वहाँ उस टाइम के लिए पर्टिकुलर ये महीने के लिए खाली नक्की करके रख दीजिए, ज़्यादा उसके अंदर आगे मत बढ़िए जब तक बुध वक्री है। जब वो मार्गी हो जाएगा फिर उस चीज़ों के अंदर आगे बढ़ सकते हैं। कुछ इंक्वायरी करने जाएंगे तो आपको कुछ गलत सलत सामने से इंफॉर्मेशन आपके पास आ सकती है, इसलिए अभी इंक्वायरी करने का टालिए, खाली नक्की करके रख दीजिए, हम 10 अक्टूबर के बाद बात करेंगे, ऐसा बोल के आप उसको आगे ले जा सकते हैं। अगर कोई रिश्ता आता है तो ना मत बोलिए, देखिए, करिए, बात सुनिए, सब कीजिए, नक्की मत कीजिए, हाँ करिए कि हमको इंटरेस्ट है, लेकिन हम बात करेंगे 10 अक्टूबर के बाद।
इसलिए ये एक थोड़ा पॉइंट आपको रखना है। शनि बहुत बढ़िया चल रहा है, हालांकि वो वक्री है, शनि भी वक्री है 23 अक्टूबर तक, 23 अक्टूबर तक शनि वक्री है। इसलिए कहीं ना कहीं भाग्य का आपको जो सहारा मिलना चाहिए वो आपको लग रहा है कि थोड़ा हमारा नसीब अभी कहीं ना कहीं पीछे दो स्टेप जा रहा है, लेकिन डरने की कोई चिंता नहीं। शनि जैसे मार्गी होंगे अपने आप आपके रास्ते खुलते हुए आपको नजर आएंगे। मंगल भी यहाँ बैठने वाला है लंबे टाइम तक, मंगल भी करीबन मार्च 2023 तक बैठने वाला है, वो भी चंद्र के ऊपर। तो ये कोई समस्या नहीं, क्योंकि वो आपके सप्तम स्थान का स्वामी है और खूब सप्तमेश को देखेगा, तो ये एक अच्छा प्लस पॉइंट है, उसमें कोई आपको समस्या नहीं। मंगल की कोई समस्या है नहीं यहाँ, जो भी समस्या थी वो अभी निकल गई है, अभी बस आपका टाइम अच्छा ही है, पॉजिटिव है। क्योंकि वृषभ राशि वाले बहुत परेशान हुए लास्ट दो ढाई तीन साल से, तो काफ़ी समस्या प्रॉब्लम उन्होंने फेस किए हुए हैं, लेकिन अभी उनको ये सब समस्या प्रॉब्लम फेस करने को नहीं मिलेगी। मेन पार्टनर, लाइफ पार्टनर से ज़्यादा इनको तकलीफ़ें देखने को मिली हुई है, लेकिन अभी कोई ऐसी समस्या नहीं है। अभी टाइम बहुत बढ़िया, जैसे मैंने बोला ये टाइम पैसा धन अर्जन कमाने का, इनकम सोर्सेज बढ़ाने का, इनकम सोर्सेज बढ़ेंगे, बड़े भाइयों दोस्तों ग्रुप सर्कल से काम बनेंगे और तन मन धन से ये मेहनत कीजिए। ये टाइम, ये थर्टी डेज बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, खास करके पैसे के लिए, धन के लिए। पैसा धन अभी आपका कोई बड़ा जैकपॉट लग सकता है, ऐसा योग चल रहा है। तीन ग्रह बैठे पंचम स्थान में और खुद गुरु उसको देख रहा है, ब्रह्मांड का सबसे सब ग्रह, ये भी बहुत बड़ी बात है। इसलिए थोड़ा तन मन धन से वृषभ राशि वाले जितने भी लग जाइए इस टाइम में, ये नंबर को प्रीफर कीजिए, ये कलर को प्रीफर कीजिए और बने उतना अपने इष्ट देव, जो भी भगवान, इष्ट देव का मतलब होता है आप जो भी भगवान को, जो भी धर्म को बिलोंग करते हैं, उसका ज़्यादा से ज़्यादा आपको नाम लेने का। दस मिनट पंद्रह मिनट भी रोज़ आप मंदिर में, मस्जिद में, गिरजाघर में जाके आप दो हाथ जोड़िए, कुछ भी मत करिए, लेकिन ये तो करना ही करना है। वृषभ राशि वालों की खास बात कर रहे हैं। ऐसे और कई वीडियो लेके आऊँगा, तब तक के लिए नमस्कार।